भाजपा से Nirahua को मिल गया, Nirahua यादव जी को, तो Nirahua भी बाहर के हैं और ये भी बाहर के हैं, बाहर बनाम घर का हो गया। तो अब की बात सबिया अंसारी मसूद अहमद जी जीत रहे हैं चुनाव यहाँ से बहुत बम्पर वोट से। 1,66,000 समथिंग दलित वोट है और 2.5-3 लाख के करीब माइनॉरिटी का वोट है। तो जो 4.5 लाख क्रॉस करेगा वो चुनाव जीत जाएगा। अब दो यादव के बीच में हमारा एक माइनॉरिटी का कैंडिडेट बसपा से जीतने जा रहा है यहाँ से। देखिए दीवारें बेल्टता है, बिलीव पास ना हो वो चले एक खेत 500 साढ़ एक बार में पहुंच जाए। 5 बीघा की खेती 5 मिनट में, मैं गारंटी देता हूँ, 5 मिनट में वो 5।
5 किलो दे रहे हैं, 10 किलो की कीमत हमारे ही से ले रहे हैं, तो क्या हमारे को दे रहे हैं? हमारे ही से लेके दे रहे हैं आधा, तो क्या दे रहे हैं?
किसानों के खाते में 2-2 हजार रुपया दे रहे हैं।
वो कुछ नहीं, वो हमारे ही से लेकर दे रहे हैं, अपने स्टेट से थोड़ी दे रहे हैं।
भैया पहले 50 किलो की कट्टे की बोरी हुआ करती थी, अब 40 किलो है। 10 किलो का उन्होंने माइनस किया। हमको राशन और भाषण से नहीं मतलब है।
लगातार हम आपको अलग अलग जगहों से चुनावी माहौल दिखा रहे हैं। इसी बीच हम पहुंचे हैं सगड़ी विधानसभा के, ये निबिहवा ढाला बोला जाता है। यहाँ पर कुछ लोग हैं, कुछ महिलाएं हैं, इनसे बात करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इस बार चुनावी माहौल क्या है, किन मुद्दों पर ये लोग वोट करेंगे। तो सबसे पहले आपसे ही शुरुआत करते हैं। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम कबूतरा है।
ये चुनाव जो इस बार हो रहा है, आप लोग किस मुद्दे पर वोट करेंगी?
हाथी पर।
मतलब जैसे यहाँ से Nirahua भी लड़ रहे हैं और सपा से भी एक कैंडिडेट है Dharmendra Yadav लड़ रहे हैं, तो मतलब क्या लग रहा है कि आप लोगों को इसमें सबसे बढ़िया कौन है?
हाथी है।
और लोग हैं, उनसे हम बात करते हैं। क्या नाम है?
जी अखिलेश चंद्र भारती नाम है हमारा।
यहाँ पे जो अभी चुनाव हो रहा है आजमगढ़ में, तो आप लोग इस बार किन मुद्दों को लेकर वोट करेंगे?
जी। सब बाहरी बनाम घर का होगा आपकी चुनाव। अब की बार देखिए पूरे उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीट है, जिसमें akhilesh yadav ने पाँच यादव को टिकट दिया, इसलिए यादव में सदर लोकसभा आजमगढ़ में यादव में रोष है, वो सब नाराज़ हैं। और भाजपा से Nirahua को मिल गया, Nirahua यादव जी को, तो Nirahua भी बाहर के हैं और ये भी बाहर के हैं, बाहर बनाम घर का हो गया। तो अब की बात सबिया अंसारी मसूद अहमद जी जीत रहे हैं चुनाव यहाँ से बहुत बम्पर वोट से।
वो तो कह रहे हैं कि आप लोग लड़ाई में ही नहीं है।
कौन?
अरे वही दोनों लोग कह रहे हैं।
नहीं, देखिए लड़ाई का मतलब ये है कि यहाँ 3,66,000 समथिंग दलित वोट है और 2.5-3 लाख के करीब माइनॉरिटी का वोट है। तो जो 4.5 लाख क्रॉस करेगा वो चुनाव जीत जाएगा। अब दो यादव के बीच में हमारा एक माइनॉरिटी का कैंडिडेट बसपा से जीतने जा रहा है यहाँ से बहुत।
2022 में जब उपचुनाव हुआ था तो वहाँ भी तो आपका माइनॉरिटी का ही कैंडिडेट था,
देखिए, पूरा पूर्ण रूप से 2022 में जब उपचुनाव हुआ था तो उसमें ये रहा कि माइनॉरिटी के बीच में कन्फ्यूज़न पैदा हो गया था कि पता नहीं जमाली साहब जीतेंगे या नहीं जीतेंगे, Dharmendra साहब जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। डिवाइड हो गया था थोड़ा सा, मान लीजिए 5% 10% का मामला था। अब पूरा 80% का मामला, 80% माइनॉरिटी बसपा कोट करने जा रही है अब की बार।
कैसे उनका कंफ्यूजन आप दूर कर दिए हैं?
किसका?
माइनॉरिटी का नहीं, माइनॉरिटी का।
मायावती जी का कन्फ्यूजन दूर, माइनॉरिटी का कन्फ्यूजन इसलिए दूर है कि 19 में देखा माइनॉरिटी ने, 22 में देखा, उपचुनाव भी देख लिया, अब 24 का लोकसभा चुनाव है तो माइनॉरिटी अब उब चुकी है, अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। माइनॉरिटी के लोग कहते हैं कि हम क्या akhilesh yadav और मुलायम सिंह के दरी बिछाने के लिए हैं, हमको भागीदारी नहीं मिलनी चाहिए। भागीदारी के तौर पे माइनॉरिटी अब की खुश है और हर्षित है, उल्लासित है और बसपा को अब की पूर्ण बहुमत की जो है सरकार बनने जा रही है और 69 लोकसभा सदर से अब की बार सबिया अंसारी चुनाव जीतने जा रही हैं।
देश में 10 साल तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार रही है, तो सरकार का कामकाज कैसा रहा है, उसको लेकर आपकी क्या राय है?
देखिए, सरकार का कामकाज एक अनपढ़ व्यक्ति से भी पूछेंगे तो वो बताएगा, साफ शब्दों में बोलेगा कि यहाँ हमारा देखिए दीवारें बेल्टता है, बिलीव पास ना हो वो चले एक खेत 500 साढ़ एक बार में पहुंच जाए, 5 बीघा की खेती 5 मिनट में, मैं गारंटी देता हूँ 5 मिनट में वो 5 बीघा खत्म कर देंगे। किस यूथ है की बाजी की सरकार।
तो दोबारा प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे?
नरेंद्र मोदी जी रिपीट नहीं होंगे अब की हैट्रिक लगाने के चांस वो भूल जाएं, दिमाग से निकाल दे। जनता का ओपिनियन है। आप लोग पत्रकार साथी, आप लोग घूमते होंगे समाज में, जानते होंगे कि अब की माहौल क्या है। akhilesh yadav जी जो है अपने परिवारवाद में चले गए और क्या नाम है बीजेपी जो है अपने इसमें चली गई, क्या नाम है बेरोजगारी और शिक्षा स्वास्थ्य में अभी विफल हुई, इसमें चली जाएगी। अब की बसपा सरकार आने वाली है, मेरा मानना है जहाँ तक।
चलिए ठीक है, अभी कुछ और लोग हैं, हम उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। अरे अरे सोने अरे आइए,
बोला भैया मैं बोला।
क्या नाम है?
प्रेमचंद कुमार।
इस बार किन मुद्दों पर वोट करेंगे?
शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की।
तो आपके हिसाब से कौन लगता है कि ये जो आपके मुद्दे हैं उन पर काम करेगा?
बहन जी।
बहन जी काम करेंगी। वो जो सरकार का कामकाज है, चाहे यहाँ की यूपी की सरकार या केंद्र की सरकार, उनका कोई काम आपको बढ़िया लगता हो?
ये भी नहीं अच्छा लगता है।
एक काम बढ़िया लगता है सरकार का, जब बलात्कारियों को संरक्षण देती है बीजेपी की सरकार। ये काम जहाँ तक कि सबको अच्छा लगता होगा कि यहाँ संरक्षण देने में एक नंबर है बीजेपी सरकार।
ये आप तारीफ कर रहे हैं तंज कस रहे हैं?
ये तंज हो या तारीफ हो, मैं तो इसी शब्दों में कहूँगा। अब जनता त्रस्त है भाई, अब जिस शब्द में जो शब्द कहे उसको किस शब्द से ले रहे हैं उसको उनके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं इनको तारीफ़ें कहूँगा। बीजेपी में आज के डेट में 60% लोग जो ऐसे लोग हैं जो बलात्कारी हैं, माफिया हैं, गुंडा हैं, जो दूसरे की ज़मीन पे कब्जा किए हुए हैं, वो लोग हैं।
चलिए और लोग हैं। का नाम है?
बुधराम।
एक बार लड़ाई कैसन है यहाँ आजमगढ़ Nirahua Dharmendra आई जो मसूद अहमद,
देखिए, ये लड़ाई बसपा का है, एक नंबर पर रहेगी।
कैसे?
हम भले जनता से आप जान ही रहे हैं।
अरे तो आप भी बताइए ना, आपसे भी तो जानने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ, ये बसपा पूरा जीतेगी और पूरा अनुभव है।
बसपा की लड़ाई क्यों नहीं रहेगी, प्रशासन देखिए।
हाँ बोलिए, आप बोलिए।
हम लोग तंग हो गए हैं देख के सरकार को। बेरोजगार हम लोग हैं, यहाँ सांड भैंसा खेत खा जा रहे हैं। हम लोग कहाँ भूखे मरेंगे?
मोदी जी तो कहते हम बहुत काम किए हैं, कुछ नहीं किए।
कुछ नहीं किए हैं, क्या किए हैं?
तो बता रहे हैं राशन दे रहे हैं,
राशन दे रहे हैं तो 5 किलो दे रहे हैं, 10 किलो की कीमत हमारे ही से ले रहे हैं, तो क्या हमारे को दे रहे हैं? हमारे ही से लेके दे रहे हैं आधा, तो क्या दे रहे हैं?
किसानों के खाते में 2-2 हजार रुपया दे रहे हैं।
वो कुछ नहीं, वो हमारे ही से लेकर दे रहे हैं, अपने स्टेट से थोड़ी दे रहे हैं।
भैया पहले 50 किलो की कट्टे की बोरी हुआ करती थी, अब 40 किलो है। 10 किलो का उन्होंने माइनस किया। हमको राशन और भाषण से नहीं मतलब है, हमको रोज़गार चाहिए। एक फैमिली में एक रोज़गार हो जाए तो राशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमको। एक आदमी जिसको रोज़गार मिल जाएगा पूरे परिवार को मैनेज करके चला सकता है। बहन जी को आज लोग कहते हैं कि बीजेपी की बी टीम है और सपा को भी लोग कहते हैं कि बीजेपी की बी टीम है। मैं मानता हूं अगर सबसे ज़्यादा बीजेपी की बी टीम का काम करने का कोई काम करता है तो Samajwadi Party है। मैं आपको आश्वस्त कर देता हूं कैसे कि akhilesh yadav जी के परिवार में 4-5 लोग ऐसे हैं जो भाजपा से टिकट पा के चुनाव लड़ते हैं। तो सबसे ज़्यादा किसको इसका ठप्पा मिलना चाहिए बीजेपी का बी टीम का? Samajwadi Party को।
आप कुछ कहना चाह रहे थे क्या?
हम यही कहना चाह रहे थे कि जो है कि यहाँ का चुनाव जो है सबिया अंसारी बहुत बढ़िया वोट से जीत रही हैं। जी।
कैसे कैसे जीत रही हैं? तो बता रहे हैं कि मुस्लिम जो है वो गुड्डू जमाली की वजह से सपा की तरफ जा रहे हैं।
जी नहीं, वो गुड्डू जमाली साहब जा रहे हैं तो पूरे मुस्लिम को नहीं लेकर जा रहे हैं, जो जा रहा है वो अकेले जा रहा है।
जो पार्टी का कार्यकर्ता है, पार्टी के लोग हैं, और प्लस जो समाज जो ये देखता है कि अपनी सरकार में कि हमें सबसे बढ़िया शिक्षा कौन दे सकता है, सबसे बढ़िया सुविधा कौन दे सकता है, सबसे बढ़िया शासन कौन चला सकता है, ये बहन जी चला सकती हैं। बहन जी के शासनकाल में आप देखे होंगे, लोग देखे होंगे कि कर्मचारी से लेकर अधिकारी तक बोरिया बिस्तर अपना बांध के खड़ा रहता था कि जो कि तो थोड़ा सा गलती किए और वो ट्रांसफ़र हो जाता था। लेकिन इन सरकारों में देखिए खुलेआम घूम रहे हैं गुंडा बदमाश, और जो है यहाँ सांड भैंसा सब इस सरकार से त्रस्त है। इस बार बहन जी की सरकार।
अपने मुद्दे बताए, अपनी राय बताई, किन मुद्दों पर वोट कैसे करेंगे। चलते हैं किसी और जगह पे, कुछ और लोगों से बात करेंगे और उन लोगों की राय दिखाएंगे। तब तक आप देखते रहिए the public express का डिजिटल प्लेटफॉर्म। धन्यवाद।